Hello friends, welcome to my YouTube channel Exam Soch पर। फ्रेंड्स, mp patwari की 26, 27 और 28 मार्च की जितनी भी शिफ्ट हुई है उन सभी शिफ्ट में जनरल अवेयरनेस और कंप्यूटर के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं। साथ में वो संभावित क्वेश्चन भी करेंगे जो आपके एग्जाम में 100% पूछे जाएंगे। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा, इससे आपको एक हिंट मिलेगा कि कौन-कौन से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं और साथ में कौन-कौन से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अगर एग्जामिनर इन क्वेश्चंस को रिपीट करता है तो आप उन्हें इजीली कर लेंगे क्योंकि आपको ये क्वेश्चन ऑलरेडी पता होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था 28 मार्च की शिफ्ट में, नमक का सूत्र क्या है? सोडियम क्लोराइड का रासायनिक सूत्र क्या है, यह पूछा गया था। नमक का रासायनिक नाम होता है सोडियम क्लोराइड और इसका रासायनिक सूत्र होता है NaCl। NaCl होता है इसका रासायनिक सूत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, सतपुड़ा श्रेणी किन दो नदियों के बीच विभाजन का कार्य करता है? सतपुड़ा सतपुड़ा श्रेणी किन दो नदियों के बीच विभाजन का कार्य करता है? नर्मदा और ताप्ती नदियों के बीच विभाजन का कार्य करती है। अगला क्वेश्चन है, सीधा और आभासी प्रतिबिंब कौन सा दर्पण बनाता है? तो कौन सा दर्पण बनाता है? उत्तल दर्पण सदैव एक सीधा, छोटा और आभासी प्रतिबिंब बनाता है, उत्तल दर्पण बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्वामित्र पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? खेल में सेवाओं के लिए कोच को दिया जाता है विश्वामित्र पुरस्कार, कोच को दिया जाता है विश्वामित्र पुरस्कार। अगला क्वेश्चन है, कोशिका धातु, अधातु तत्व और विद्युत लेंस और पदार्थ से एक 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 क्वेश्चन पूछे गए थे, बट किसी को इसके बारे में सही तरीके से पता नहीं था, बट इसी से रिलेटेड एक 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 क्वेश्चन पूछे गए थे। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में कहाँ के शैलाश्रय चित्र प्रसिद्ध हैं? भीमबेटका के शैलाश्रय चित्र मध्य प्रदेश में प्रसिद्ध हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, इलेक्ट्रॉन बादल नाभिक के व्यास से कितना बड़ा होता है? तो इलेक्ट्रॉन बादल नाभिक के व्यास से कितना बड़ा होता है? टेन की पावर फाइव बड़ा होता है, टेन की पावर फाइव गुना बड़ा होता है, टेन की पावर फाइव गुना बड़ा। अगला क्वेश्चन है, बॉलीवुड गायिका पलक मुच्छाल का संबंध मध्य प्रदेश के किस शहर से है? तो इनका संपर्क संबंध किस शहर से है? इंदौर से है इनका संबंध, इंदौर से। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, कोशिका का ऊर्जा गृह किससे कहते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं कोशिका का ऊर्जा गृह, माइटोकॉन्ड्रिया को। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, मध्य प्रदेश के किस मंदिर का निर्माण सत सप्तरथ शैली में किया गया है? तो किस मंदिर का निर्माण सप्तरथ शैली में किया गया है? कंदरिया महादेव मंदिर का निर्माण किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान कहां पर स्थित है? तो नर्मदापुरम में स्थित है सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान, नर्मदापुरम में। दोस्तों, राष्ट्रीय उद्यान से एक या दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा ही जा रहा है और मैंने राष्ट्रीय उद्यान के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रखी हैं जो आपके अगले शिफ्ट में जरूर पूछे जाएंगे।
फर्स्ट है हजारीबाग वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो ये झारखंड पर है, झारखंड में है। हजारीबाग वन्य जीव अभ्यारण्य झारखंड में है। नेक्स्ट कैमूर वन्य जीव अभ्यारण्य, मोस्ट इंपॉर्टेंट है कैमूर वन्य जीव अभ्यारण्य, ये बिहार में है। कैमूर वन्य जीव अभ्यारण्य बिहार में है। अगला है गिर राष्ट्रीय उद्यान, गुजरात में है गिर राष्ट्रीय उद्यान, गुजरात में है गिर राष्ट्रीय उद्यान। नेक्स्ट है दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, तो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश का मोस्ट इंपॉर्टेंट राष्ट्रीय उद्यान है दुधवा राष्ट्रीय उद्यान। नेक्स्ट है चंद्रप्रभा अभ्यारण्य, उत्तर प्रदेश का ये अभ्यारण्य है चंद्रप्रभा अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश का अभ्यारण्य है। तुंग तुंगभद्रा अभ्यारण्य, तुंगभद्रा अभ्यारण्य कहाँ पर है? कर्नाटक में है। तुंगभद्रा अभ्यारण्य कर्नाटक में। नेक्स्ट काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान ये असम का राष्ट्रीय उद्यान है, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम का। रणथंभौर अभ्यारण्य, रणथंभौर अभ्यारण्य कहाँ का है? राजस्थान का है। जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है रणथंभौर अभ्यारण्य राजस्थान का है। नेक्स्ट है मानस राष्ट्रीय उद्यान, ये असम का राष्ट्रीय उद्यान है, मानस राष्ट्रीय उद्यान असम का राष्ट्रीय उद्यान है। नेक्स्ट है सोमेश्वर अभ्यारण्य, ये कर्नाटक का अभ्यारण्य है, सोमेश्वर अभ्यारण्य कर्नाटक का अभ्यारण्य है। जिम कार कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान ये उत्तराखंड का राष्ट्रीय उद्यान है। पेंच राष्ट्रीय उद्यान तो आप सभी शायद जानते होंगे, ये मध्य प्रदेश का राष्ट्रीय उद्यान है पेंच राष्ट्रीय उद्यान, और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। सिमलीपाल अभ्यारण्य ओडिशा का अभ्यारण्य है सिमलीपाल। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान ये मध्य प्रदेश में स्थित है, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में। पंचमढ़ी अभ्यारण्य ये भी मध्य प्रदेश का अभ्यारण्य है, पंचमढ़ी अभ्यारण्य मध्य प्रदेश का। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान ये मध्य प्रदेश का राष्ट्रीय उद्यान है बांधवगढ़, और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी बनाती है इसे, पश्चिम बंगाल में स्थित है ये, पश्चिम बंगाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था यूनिक्स और लिनक्स कैसा ऑपरेटिंग सिस्टम है? तो ये मल्टीटास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम है, मल्टीटास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम है यूनिक्स और लिनक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, आगरा के ताजमहल के निर्माण से पहले मध्य प्रदेश में किस स्थान को ताजमहल के लिए चुना गया था? तो किसे चुना गया था? बुरहानपुर को चुना गया था, बुरहानपुर को चुना गया था मध्य ताजमहल के निर्माण के लिए। अगला क्वेश्चन है सबसे बड़ा नेटवर्क कौन सा होता है? इंटरनेट सबसे बड़ा नेटवर्क होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किशोर कुमार पुरस्कार किसे दिया जाता है? अभिनेता, गायक, निर्देशक और पार्श्व गायक को दिया जाता है किशोर कुमार पुरस्कार। अगला क्वेश्चन है इंडोनेशिया में 2004 में बॉक्सिंग डे सुनामी कौन से द्वीप पर आई थी? सुमात्रा पे आई थी, सुमात्रा पे आई थी boxing day tsunami. Next question है महाजनपद काल की कौन सी राजधानी गणतंत्र थी? वैशाली गणतंत्र थी महाजनपद काल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है सैलानी द्वीप निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? तो ऑप्शन में दिया गया था अंकुरेश्वर, अंकोरेश्वर जो कि खंडावा में है, अंकोरेश्वर जो कि खंडावा में है, सैलानी द्वीप यहीं पर स्थित है।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? उस समय वायसराय था लॉर्ड डफरिन। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय लॉर्ड डफरिन वायसराय था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदिवासी संग्रहालय कब स्थापित किया गया था? 20 अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को स्थापित किया गया था आदिवासी संग्रहालय। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत कौन सी योजना के तहत स्वतंत्र हुआ था? माउंटबेटन योजना के तहत स्वतंत्र हुआ था भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिज्ञासा राजपूत किस खेल से संबंधित हैं? ये बॉक्सिंग से संबंधित हैं, जिज्ञासा राजदूत बॉक्सिंग से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में हाइड्रोजन फ्यूल का उद्घाटन किया गया, ये किसके अधीन आता है? तो केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के अधीन आता है हाइड्रोजन फ्यूल। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईने अकबरी में किस राष्ट्रीय उद्यान का उल्लेख मिलता है? पेंच राष्ट्रीय उद्यान का उल्लेख मिलता है आईने अकबरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय श्रम सम्मेलन की पहली बैठक कब हुई थी? 1942 में हुई थी भारतीय श्रम सम्मेलन की पहली बैठक। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, अलीराजपुर जिला किस वर्ष में स्थापित किया गया था? 2008 में स्थापित किया गया था अलीराजपुर, अलीराजपुर जिला 2008 में। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में मिनी कश्मीर किसे कहा जाता है? नरसिंहगढ़ को कहा जाता है मध्य प्रदेश का मिनी कश्मीर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, चंद्रगुप्त के बाद किसने शासन किया था? तो बिंदुसार ने किया था चंद्रगुप्त के बाद शासन। बिंदुसार चंद्रगुप्त का ही बेटा था। अगला क्वेश्चन, विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? रेटिनॉल है विटामिन ए का रासायनिक नाम। दोस्तों विटामिन सी के रासायनिक नाम से एक या दो क्वेश्चन आपके हर एक शिफ्ट में जरूर पूछा जा रहा है और हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट जो जितने भी विटामिन हैं उनके रासायनिक नाम इस वीडियो में रखे हैं। तो फर्स्ट विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या होता है? कैल्सीफेरॉल होता है विटामिन डी का रासायनिक नाम। विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या होता है? टोकोफेरॉल होता है विटामिन ई का रासायनिक नाम। विटामिन के का रासायनिक नाम होता है फाइटोमेनाडियोन। फाइटोमेनाडियोन होता है विटामिन के का रासायनिक नाम। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या होता है? एस्कॉर्बिक एसिड होता है। और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड, एस्कॉर्बिक अम्ल होता है। विटामिन बी वन का रासायनिक नाम थायमिन होता है। थायमिन होता है विटामिन बी वन का रासायनिक नाम। विटामिन बी टू का रासायनिक नाम होता है राइबोफ्लेविन। विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम होता है नियासिन। और विटामिन बी फाइव का रासायनिक नाम क्या होता है? पेंटोथेनिक अम्ल होता है विटामिन बी फाइव का रासायनिक नाम। विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम होता है पायरिडॉक्सिन। और विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम होता है बायोटिन। इसके अलावा विटामिन बी नाइन का रासायनिक नाम होता है फोलिक। और विटामिन बी बारह का नाम होता है, रासायनिक नाम होता है कोबालामिन। विटामिन बी बारह मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। कोबालामिन होता है विटामिन बी बारह का रासायनिक नाम। ये जितने भी विटामिन थे उनके रासायनिक नाम थे, इसके अलावा और कोई भी नहीं पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में। तो फ्रेंड्स इसे आप ध्यान से जरूर देख लीजिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निषेध अधिकार दिवस यानी कि वीटो का पहला प्रयोग कौन से राष्ट्रपति ने किया था? ज्ञानी जैल सिंह ने किया था सबसे पहले वीटो का प्रयोग। और इन्होंने कौन सा वीटो प्रयोग किया था? पॉकेट वीटो का प्रयोग किया था सबसे पहले इन्होंने, पॉकेट वीटो का प्रयोग। और इन्होंने भारतीय डाक संशोधन अधिनियम में किया था वीटो का प्रयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में सफेद बाघ कहाँ पर पाए जाते हैं? बघेलखंड क्षेत्र यानी कि रीवा में पाए जाते हैं मध्य प्रदेश में सफेद बाघ। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वच्छता के अधिकार पर आधार पर स्वच्छता के आधार पर मध्य प्रदेश का सबसे अच्छा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो पेंच राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश का सबसे अच्छा राष्ट्रीय उद्यान है स्वच्छता के आधार पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वच्छता के आधार पर मध्य प्रदेश का सबसे अच्छा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? पेंच राष्ट्रीय उद्यान स्वच्छता के आधार पर मध्य प्रदेश का सबसे अच्छा राष्ट्रीय उद्यान है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था 2022 के इनविक्टस गेम्स कहां पर हुए थे? नीदरलैंड में हुए थे 2022 के Invictus games. Next question, next question है, भारत में प्रतिदिन कितना सीवेज भरता है? बहत्तर हजार तीन सौ अड़सठ मिलियन लीटर सीवेज बनता है भारत में, प्रतिदिन बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गंगा नदी से संबंधित एक प्रश्न पूछा गया था, स्पष्ट तरीके से किसी को पता नहीं था इसके बारे में, बट इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन जरूर पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, बंगाल का आतंक फूल किसे कहा जाता है? जलकुंभी को कहा जाता है बंगाल का आतंक फूल, जलकुंभी को। नेक्स्ट क्वेश्चन, सतपुड़ा विंध्याचल से संबंधित एक प्रश्न पूछा गया था, सतपुड़ा विंध्याचल से संबंधित। अगला क्वेश्चन है, मनुस्मृति किससे संबंधित है? ये विधि से संबंधित है, मनुस्मृति विधि से संबंधित है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, हाइड्रोमीटर की खोज किसने की थी? निकोलसन ने की थी हाइड्रोमीटर की खोज, निकोलसन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपेक्षिकता का सिद्धांत किसने दिया था? अल्बर्ट आइंस्टाइन ने दिया था आपेक्षिकता का सिद्धांत, अल्बर्ट आइंस्टाइन ने। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, न्यूलैंड्स में कितने तत्वों को वर्गीकृत किया जाता है? छप्पन तत्वों को वर्गीकृत किया जाता है न्यूलैंड्स में, छप्पन तत्वों को। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, महात्मा गांधी को पहली बार जेल कब हुई थी? 10 जनवरी 1908 में पहली बार जेल हुई थी महात्मा गांधी को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत भवन का वास्तुकार कौन था? चार्ल्स कोरिया था भारत भवन का वास्तुकार, चार्ल्स कोरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, मध्य प्रदेश में शिशु मृत्यु दर वर्तमान में कितनी है? तिरालीस से वर्तमान में मध्य प्रदेश में शिशु मृत्यु दर 43। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, मध्य प्रदेश में सबसे अधिक सीमा किस राज्य के साथ लगती है? उत्तर प्रदेश के साथ लगती है मध्य प्रदेश में सबसे अधिक सीमा उत्तर प्रदेश के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाइड्रोमीटर से क्या मापते हैं? तरल पदार्थों के घनत्व मापा जाता है हाइड्रोमीटर से, तरल पदार्थों के घनत्व। नेक्स्ट क्वेश्चन, तंत्रिका तंत्र की कौन सी ज्यादा उत्तेजक कोशिकाएं रहती हैं? न्यूरॉन्स सबसे ज्यादा उत्तेजक कोशिकाएं होती हैं, न्यूरॉन्स। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, कैमूर श्रेणी किस राज्य से आती है? तो मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और बिहार से आती है कैमूर श्रेणी, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और बिहार से।
अगला क्वेश्चन, 1999 में कौन सा टाइगर रिजर्व बनाया गया था? पंचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व बनाया गया था 1999 में, Pachmarhi biosphere reserve. Next question पूछा गया था इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन यानी कि आईएफसी की स्थापना कब हुई थी? 20 जुलाई 1956 को हुई थी आईएफसी की स्थापना। नेक्स्ट क्वेश्चन, सामर्थ्य योजना किससे संबंधित है? वस्त्र उत्पादन में वृद्धि से और लोगों को प्रशिक्षित करने से संबंधित है सामर्थ्य योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था भारत में मिसाइल परीक्षण से संबंधित एक प्रश्न पूछा गया था और एलपीजी और सीएफसी से भी संबंधित एक क्वेश्चन पूछा गया था। स्पष्ट तरीके से पता नहीं था लोगों को कि कौन सा क्वेश्चन पूछा गया था, बट इसी से रिलेटेड क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किलोबाइट में किसको मापते हैं? मेमोरी को मापा जाता है किलोबाइट में, मेमोरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था राउटर क्या काम करता है? तो राउटर क्या है? एक नेटवर्किंग उपकरण है, नेटवर्किंग इक्विपमेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मॉडेम क्या है? मॉडेम एक नेटवर्किंग डिवाइस है, नेटवर्किंग डिवाइस है मॉडेम। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था क्लोरीन पर ओजोन क्रिया कराएंगे तो क्या बनेगा? तो क्लोरीन क्रिया कराने पर ओजोन पर ओजोन अणुओं का नष्ट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कैल्शियम सल्फाइड का फार्मूला पूछा गया था, सी ए एस ओ फोर होता है कैल्शियम सल्फाइड का फार्मूला। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीएफसी को फ्रिज में डालना क्यों बंद कर दिया गया? सीएफसी ओजोन परत को क्षति पहुंचाती थी और इसीलिए सीएफसी को फ्रिज में डालना बंद कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य की रोशनी से हमारे शरीर को क्या मिलता है? विटामिन डी मिलती है, आप सभी को शायद पता होगा, सूर्य की रोशनी से विटामिन डी मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान नर्मदा नदी के किस दिशा में है? दक्षिण दिशा में है सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान, नर्मदा नदी के दक्षिण दिशा में। अगला क्वेश्चन पूछा गया था खजुराहो मंदिरों का निर्माण कब हुआ था? 950 से 1050 ईस्वी में हुआ था खजुराहो मंदिरों का निर्माण। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश भारत के किस भाग में स्थित है? मध्य भाग में स्थित है मध्य प्रदेश, मध्य भाग में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था मध्य प्रदेश जल निगम का गठन कब हुआ था? तो 6 जून 2012 में हुआ था मध्य प्रदेश जल निगम का गठन, 6 जून 2012 में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था नासिर अमनुद्दीन डागर का संबंध कहाँ से है? इनका संबंध इंदौर से है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओजोन परत का क्या काम होता है? तो ओजोन परत क्या करती है? पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी पर आने से रोकती है, वरना अगर पराबैंगनी किरणें पृथ्वी पर आ जाएं तो वो सब कुछ नष्ट कर देंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा, कौन सी नदी अपने स्रोत से उत्तर की ओर दक्षिण पूर्वी राजस्थान राज्यों में बहती है? तो किस कौन सी नदी है? चंबल नदी है, चंबल नदी बहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खेड़ा किसान आंदोलन किन नेताओं के नेतृत्व में हुआ था? तो गांधी जी और सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में हुआ था खेड़ा किसान आंदोलन। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था नरसिंहगढ़ अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? तो किस जिले में स्थित है नरसिंहगढ़ अभ्यारण्य? ये राजगढ़ में स्थित है, राजगढ़ में।
नेक्स्ट क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र से किस जिले की सीमा लगती है? मध्य प्रदेश के बालाघाट जिले की सीमा छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र जिले से महाराष्ट्र से लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2019 तक उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार भारत में कितने राष्ट्रीय उद्यान स्थित हैं? 104 राष्ट्रीय उद्यान हैं, 104। नेक्स्ट क्वेश्चन, मकबूल फिदा हुसैन किसके लिए प्रसिद्ध है? ये चित्रकारी के लिए प्रसिद्ध है, मकबूल फिदा हुसैन चित्रकारी के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड यानी कि सेबी की स्थापना किस वर्ष एक वैधानिक निकाय के रूप में की गई थी? उन्नीस सौ बानवे में की गई थी सेबी की स्थापना। नेक्स्ट क्वेश्चन, बेकिंग सोडा का सूत्र पूछा गया था, बेकिंग सोडा का सूत्र तो N A H C O three होता है बेकिंग सोडा का सूत्र और इसका रासायनिक नाम होता है सोडियम बाइकार्बोनेट, सोडियम बाइकार्बोनेट होता है इसका रासायनिक नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन, वीपीएन का पूरा नाम क्या है? वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क होता है वीपीएन का पूरा नाम, वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क। दोस्तों फुल फॉर्म से एक या दो क्वेश्चन जरूर आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, हर शिफ्ट में पूछे जा रहे हैं और हमने इस वीडियो में most important selected full full forms रखे हैं जो आपके अगले शिफ्ट में जरूर पूछे जाएंगे। तो फर्स्ट है रोम। रोम का फुल फॉर्म होता है रीड ओनली मेमोरी। सीपीयू का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट और यूआरएल का फुल फॉर्म होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। इसके अलावा यूएसबी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो यूनिवर्सल सीरियल बस होता है यूएसबी का फुल फॉर्म। वायरस का फुल फॉर्म मोस्ट इंपॉर्टेंट है, vital information resource under siege होता है वायरस का फुल फॉर्म। टीसीपी का full form transmission control protocol होता है टीसीपी का फुल फॉर्म। नेक्स्ट है यूपीएस का full form uninterruptible power supply होता है यूपीएस का full form, uninterruptible power supply, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है यूपीएस का फुल फॉर्म, कई बार पूछा गया है एग्जाम में। साटा, साटा एसएटीए का फुल फॉर्म क्या होता है? सीरियल एडवांस टेक्नोलॉजी अटैचमेंट होता है एसएटीए का फुल फॉर्म। रैम का फुल फॉर्म होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी। एसएमपीएस का फुल फॉर्म क्या होता है? स्विच्ड मोड पावर सप्लाई होता है। सीडी कॉम्पैक्ट कॉम्पैक्ट डिस्क होता है सीडी का फुल फॉर्म। इसके अलावा डीवीडी डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क होता है डीवीडी का full form. CRT cathode ray tube. TEC का फुल फॉर्म होता है डिजिटल इक्विपमेंट कॉर्पोरेशन। और एसएपी का फुल फॉर्म क्या होता है? सिस्टम एप्लीकेशन एंड प्रोडक्ट्स होता है एसएपी का फुल फॉर्म। नेक्स्ट है पीएनजी। पीएनजी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म है और इसका फुल फॉर्म है portable network graphics, portable network graphics. और ये इस इमेज का एक्सटेंशन भी होता है, पीएनजी इमेज का एक्सटेंशन भी होता है, आप ये, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, द्रौपदी मुर्मू भारत के कौन से क्रम के राष्ट्रपति हैं? तो ये पंद्रहवीं क्रम के राष्ट्रपति हैं Draupadi Murmu. Next question, printer किस तरह की डिवाइस है? तो प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है, प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है। दोस्तों इनपुट आउटपुट डिवाइस से एक या दो क्वेश्चन आपके हर एक शिफ्ट में जरूर पूछे जा रहे हैं और हमने इस वीडियो में सारे के सारे इनपुट आउटपुट डिवाइस आज कवर करने वाले हैं। तो इनपुट डिवाइस में कौन कौन डिवाइस आ जाते हैं? Keyboard, optical pen, joystick, scanner और बारकोड रीडर, बारकोड रीडर, ये सारे के सारे इनपुट डिवाइस हैं। और आउटपुट डिवाइस में कौन कौन आ जाते हैं? Headphones, headset, scanner, laser printer, plotter, inkjet printer, inkjet printer और स्पीकर, ये सारे के सारे आउटपुट डिवाइसेस हैं, आउटपुट डिवाइस हैं ये।
और इनपुट कुछ डिवाइस होते हैं जो इनपुट और आउटपुट डिवाइस की तरह यूज होते हैं, और ऐसे ही एग्जाम में पूछ भी लेता है कि कौन से डिवाइस हैं जो इनपुट और आउटपुट डिवाइस दोनों तरह से काम करते हैं। तो digital camera, pen drive, touch screen, CD DVD, webcam, fax और मोडेम, ये इतनी डिवाइस जो हैं ये सारे के सारे इनपुट और आउटपुट डिवाइस दोनों तरह से काम करते हैं। तो आप इन्हें भी याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? ओम होता है प्रतिरोध का एसआई मात्रक, और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बायोगैस किसकी अनुपस्थिति में बनेगी? ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में बनती है बायोगैस, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिम्बेक्स सैन्य अभ्यास भारत और किसके बीच होता है? भारत और सिंगापुर के बीच होता है सिम्बेक्स सैन्य अभ्यास, भारत और सिंगापुर के बीच। सैन्य अभ्यास से एक दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर पूछा जा रहा है, और आज हमने सारे के सारे सैन्य अभ्यास कवर करने की कोशिश की है। फर्स्ट युद्धाभ्यास है मालाबार युद्धाभ्यास, भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया के बीच होता है मालाबार युद्धाभ्यास। दोस्ती युद्धाभ्यास किसके बीच होता है? भारत, मालदीव और श्रीलंका के बीच होता है दोस्ती अभ्यास युद्धाभ्यास। समुद्र शक्ति युद्धाभ्यास मोस्ट इंपॉर्टेंट है, भारत और इंडोनेशिया के बीच होता है समुद्र शक्ति युद्धाभ्यास, भारत और इंडोनेशिया के बीच। स्लाइनेक्स मोस्ट इंपॉर्टेंट युद्धाभ्यास है, भारत और श्रीलंका के बीच होता है स्लाइनेक्स। अस इंडेक्स, अस इंडेक्स भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच होता है। आप नाम से ही पता कर, कर सकते हैं, अस मतलब ऑस्ट्रेलिया और इन मतलब इंडिया, तो अस इंडेक्स भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच होता है। इम्बेक्स, इम्बेक्स भारत और म्यांमार के बीच होता है, भारत और म्यांमार के बीच युद्धाभ्यास होता है। काजिंद, काजिंद भारत और कजाकिस्तान के बीच होता है। नाम से ही पता चलता चल रहा है कि काजिंद, काजिंद यानी कि कजाकिस्तान, भारत और कजाकिस्तान के बीच होता है काजिंद, काजिंद युद्धाभ्यास। सिटमेक्स, सिटमेक्स भारत, सिंगापुर और थाईलैंड के बीच होता है युद्धाभ्यास, भारत, सिंगापुर और थाईलैंड के बीच। अग्नि वॉरियर भारत और सिंगापुर के बीच होता है अग्नि वॉरियर युद्धाभ्यास। अस्ट्रा हिंद भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच होता है युद्धाभ्यास अस्ट्रा हिंद। नसीम अलबाह मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। नसीम अलबाह भारत और ओमान के बीच होता है ये युद्धाभ्यास। नोमेडिक एलिफेंट भारत और मंगोलिया के बीच होता है, नोमेडिक एलिफेंट भारत और मंगोलिया के बीच युद्धाभ्यास होता है। मैत्री युद्धाभ्यास भारत और थाईलैंड के बीच होता है मैत्री युद्धाभ्यास। बीर गार्जियन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बीर गार्जियन भारत और जापान के बीच होता है बीर गार्जियन युद्धाभ्यास। जिमेक्स, जिमेक्स युद्धाभ्यास भारत और जापान के बीच होता है। युद्धाभ्यास 2022 भारत और अमेरिका के बीच होता हुआ है, भारत और अमेरिका के बीच होता हुआ है युद्धाभ्यास 2022 भारत और अमेरिका के बीच। टाइगर ट्रम्प युद्धाभ्यास भारत और अमेरिका के बीच होता है टाइगर ट्रम्प युद्धाभ्यास भारत और अमेरिका के बीच। वज्र प्रहार मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वज्र प्रहार भारत और अमेरिका के बीच, बीच होता है वज्र प्रहार, वज्र प्रहार युद्धाभ्यास। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों, मौलिक अधिकार कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो अनुच्छेद 12 से 35 के अंतर्गत आता है मौलिक अधिकार। अगर आपके एग्जाम में मौलिक अधिकार पूछा गया है तो सातवां मौलिक अधिकार जरूर आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। और सातवां मौलिक अधिकार संपत्ति का अधिकार था, जिसे चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा एक वैधानिक अधिकार बना दिया गया। और मौलिक अधिकारों को किस देश से अपनाया गया है? अमेरिका के संविधान से अपनाया गया है मौलिक अधिकारों को। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपके अगली शिफ्ट में 100% पूछा जाएगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। कमेंट करके हमें बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।